नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में अब महीने भर से भी कम समय रह गया है। न्यूजीलैंड की टीम इंग्लैंड पहुंचकर अपनी तैयारियों में भी लग गई है और इंग्लैंड के खिलाफ दो मैचों की टेस्ट सीरीज भी खेलेगी। टीम इंडिया 2 जून को इंग्लैंड के लिए रवाना होगी। भारत और न्यूजीलैंड के बीच फाइनल 18 से 22 जून तक Southampton में खेला जाएगा। टीम इंडिया ने World Test Championship में शुरुआत से ही शानदार खेल दिखाया है, चाहे घर पर हो या फिर बाहर, टीम हर जगह शानदार प्रदर्शन करते आ रही है। टीम इंडिया ने पिछले टेस्ट सीरीज में इंग्लैंड को तीन एक से हराया था। वहीं पिछले ऑस्ट्रेलिया दौरे में टीम ने इतिहास रचते हुए दो एक से ऑस्ट्रेलिया को उन्हीं के घर में हराया था। अमूमन Test cricket में माना जाता है कि छक्के कम लगते हैं, क्योंकि Test cricket में बल्लेबाजों के पास काफ़ी समय होता है और वो खराब शॉट खेलकर अपना विकेट नहीं गंवाना चाहते। लेकिन टीम इंडिया की युवा ब्रिगेड के साथ ऐसा नहीं है। आज टीम इंडिया के खिलाड़ी बेखौफ खेलने के लिए जाने जाते हैं। आज हम इस वीडियो में उन तीन भारतीय बल्लेबाजों के बारे में जानेंगे जिन्होंने टेस्ट चैंपियनशिप में सबसे ज्यादा छक्के लगाए हैं। लिस्ट में पहला नाम है हिटमैन Rohit Sharma का। Test cricket में ओपनर बनने के बाद Rohit Sharma ने तो Test cricket में भी वही किया है जो वो सीमित ओवरों की क्रिकेट में इतने सालों से करते आ रहे थे। Test cricket में भी Rohit Sharma ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी का नजारा पेश किया है। Rohit Sharma लगातार अच्छा प्रदर्शन भी कर रहे हैं। Rohit Sharma ने टेस्ट चैंपियनशिप की सत्रह पारियों में सत्ताईस छक्के ठोके हैं। लिस्ट में दूसरे नंबर पर सलामी बल्लेबाज Manyank Agarawal हैं। Manyank Agarawal ने लंबे समय से भारतीय टीम की ओपनर बल्लेबाजी की जिम्मेदारी संभाल रखी थी। हालांकि ऑस्ट्रेलिया सीरीज के दौरान लगातार फेल रहने के बाद Rohit Sharma और शुभमन गिल को कुछ मैचों में ओपनिंग की जिम्मेदारी दी गई थी। मयंक ने अब तक टेस्ट चैंपियनशिप में अच्छा प्रदर्शन किया है। मयंक ने बारह टेस्ट की बीस पारियों में अट्ठारह छक्के ठोके हैं। लिस्ट में तीसरा नाम है Rishabh Pant का। भारतीय टेस्ट टीम के विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh Pant अपनी आक्रामक बल्लेबाजी के लिए तो जाने जाते ही हैं, चाहे वो तेज गेंदबाज हो या फिर स्पिन गेंदबाज, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। टेस्ट चैंपियनशिप के दौरान भी ऋषभ ने अपनी बल्लेबाजी से सभी को हैरान किया है। ऋषभ ने टूर्नामेंट के दौरान ग्यारह टेस्ट में छह सौ बासठ रन बनाए हैं और इस दौरान उन्होंने सोलह छक्के ठोके हैं। तो ये थे वो तीन भारतीय बल्लेबाज जिन्होंने World Test Championship में अब तक सबसे ज्यादा छक्के ठोके हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।